Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग डिस्कस करेंगे ELECON ENGINEERING के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर देखा जाए कंपनी की मार्केट कैप वाइज तो 10,600 करोड़ की आपको इनकी मार्केट कैप देखने के लिए मिलेगी। अब कंपनी अगर देखा जाए तो बेसिकली यहाँ पे मटेरियल हैंडलिंग के बिजनेस में, जो कि यहाँ पे मेनली यूज़ होता है आपके इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के अंदर और मैन्युफैक्चरिंग के अंदर। और हमें ये चीज़ पता है कि अभी इस लेवल पे इंडिया के लिए ये दोनों ही सेक्टर काफ़ी ज़्यादा एक तरह से कह सकते हो कीमती है और इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इस लेवल पे जिस लेवल पे हम लोग हैं, इस इकोनॉमी को आगे बूस्ट करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर और मैन्युफैक्चरिंग की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है। तो ऐसी कंपनीज़ की अपने आप एसेंस बढ़ जाती है ऐसे सिचुएशन के अंदर। अब करंट लेवल्स पे देखोगे तो स्टॉक की भी 36 की है, बहुत ज़्यादा नहीं है। कंपेयर किया जाए अपने प्रॉफिट ग्रोथ से तो काफ़ी कम है। तो यहाँ पर हम लोग कह सकते हैं कंपनी के वैल्यूएशन अभी अंडर वैल्यूड जोन के अंदर है, बट सीधा-सीधा अंडर वैल्यूड भी नहीं कहा जा सकता एग्जैक्टली, क्योंकि यहाँ पे कंपनी की सेल्स ग्रोथ सिर्फ 12% की है पिछले 3 साल में। इन कमिंग फ्यूचर यहाँ पे ज़रूर बढ़ सकती है सेल्स ग्रोथ, लेकिन ये कोई ऐसी चीज़ नहीं मटेरियल हैंडलिंग वाली चीज़ कि तुरंत बिक जाए। यहाँ पे क्योंकि ये हैवी कह सकते हो कैपिटल गुड्स होते हैं, तो यहाँ पे भी लिमिट होती है प्रोड्यूस करने की और यूज़ करने की भी इनफैक्ट। तो सेल्स ग्रोथ बहुत ज़्यादा तेज़ी से आपको यहाँ पे बढ़ते नहीं नज़र आएगी। अगर ज़्यादा से ज़्यादा जाएगी तो हमें लगता है कि 15, 20, 18 के आसपास जाएगी। अब यहाँ पे मतलब डिपेंड करता है कैपेसिटी के आसपास भी, बट हम अभी के आसपास की बात कर रहे हैं। अब यहाँ पे एनपीएम देखोगे तो 15% के आसपास की है। यहाँ पे मेन इंप्रूवमेंट क्या हुई है कंपनी के अंदर कि कंपनी की मार्जिन पिछले कुछ समय में यहाँ पे बढ़ी है और अभी भी देखोगे तो मार्जिन लगातार इंप्रूव हो जा रही है और इसके चलते यहाँ पे हमारे कंपनी में नेट प्रॉफिट के अंदर इंक्रीमेंट आया है। तो मेन एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये है। अब यहाँ पे डेट टू रिजर्व्स की बात करोगे तो डेट यहाँ पे कंपनी का काफ़ी कम है, या कह सकते हो कि मैनेजेबल है, और इसके अकॉर्डिंगली रिजर्व्स कंपनी ने काफ़ी अच्छे मेंटेन किए। अब यहाँ पे कंपनी की सेल्स देखोगे तो पिछले कई क्वार्टर से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे सेल्स आई है, तो एक इंप्रूवमेंट हम लोग को यहाँ पे भी नज़र आ रहा है। और साथ ही साथ यहाँ पे कंपनी की हाई मार्जिन अभी भी मेंटेन्ड है, तो कह सकते हैं कि फ्लो अभी भी कंपनी के अंदर बना हुआ है। नीचे आएंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में, प्रमोटर्स की होल्डिंग अभी 59% पे, एफआईएस की होल्डिंग यहाँ पे काफ़ी तेज़ी से बढ़ते नजर आ रही है, डीआईएस की होल्डिंग अभी फिक्स्ड है और पब्लिक की होल्डिंग कम हो रही है, जो कि एक अच्छी बात है। अब चार्ट्स पे आते हैं। चार्ट्स पे देखेंगे आज यहाँ पे हम लोग को फिर से एक ब्रेकआउट देखने के लिए मिल रहा है। तो करंट लेवल पे अगर आपको पोजीशन ऐड करनी है तो ऐड कर सकते हो। स्टॉप लॉस यहाँ पे इन वाले लेवल्स के नीचे हम लोग ले सकते हैं। अभी के लिए कहेंगे कि अगर आपको यहाँ पे 15 से 20 या 25% तक का भी टारगेट लेना है तो यहाँ पे स्विंग ट्रेड वाइज आपको ईजिली मिल सकता है। और अगर कुछ समय के लिए यहाँ पे आप लोग इन्वेस्टेड रहना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। एक मोमेंटम ट्रेड करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। एक काफ़ी परफेक्ट यहाँ पे आपको चार्ट पैटर्न देखने के लिए मिलेगा।
यहाँ पे कंपनी ट्रेंड बनाते हुए ऊपर आई है, थोड़ा सा पॉज लिए यहाँ पे नीचे आने के बाद यहाँ पे फिर से आपको ब्रेकआउट दे रही है, जो कि काफ़ी अच्छा सिचुएशन अपने में क्रिएट करती है। यहाँ पे स्विंग ट्रेडर्स, मोमेंटम ट्रेडर्स और साथ ही साथ इन्वेस्टमेंट वाले भी यहाँ पे इस लेवल पे ऐड कर सकते हो। स्टॉप लॉस बस अपना इस वाले लेवल पर रखना। हायर लेवल्स पे जब भी आप लोग कंपनी ट्रेड करते हो तो स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलना ज़रूरी होता है। एक तो होता है कि बॉटम पे हम लोगों ने बाय किया, मतलब कंपनी गिरी जैसे कोविड वाले टाइम में थी, कंपनी गिरी और कंपनी गिरने के बाद हम लोग बॉटम में बाय कर रहे हैं, तो उस केस में उतना स्टॉप लॉस का महत्व नहीं होता है। बट टॉप पे बाय करने का हमेशा ही एक एसेंस बढ़ जाता है स्टॉप लॉस का, क्योंकि यहाँ पे डाउन साइड पोटेंशियल भी अपने आप बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। मोमेंटम आपको मिलेगा, तेज़ी से कंपनी ऊपर ज़रूर जाएगी, लेकिन डाउन साइड रिस्क अगर देखोगे तो नीचे की स्पेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इसलिए डाउन अपना स्टॉप लॉस लगा के आप लोग चलोगे तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा सा अपना रिस्क मैनेज कर सकते हो और उसकी एसेंस यहाँ पे इसलिए बढ़ जाती है। तो स्टॉप लॉस ज़रूर यूज़ करना आप लोग। इसी के साथ फिलहाल अभी चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन ज़रूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.